हेलो, आवाज आ रही है मेरी? बोलो जल्दी बताओ। हाँ देखो, अभी मैंने क्या बताया आपको कि मान लो कोई रिएक्शन लैब के अंदर चल रही है और ये मान लो उसका ग्राफ है, और अगर कोई रिएक्शन बॉडी के अंदर चल रही है लेकिन बॉडी में एंजाइम प्रेजेंट होता है, इसमें एंजाइम प्रेजेंट नहीं तो इसका एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन थोड़ा ज्यादा होगा। और आप बोल सकते हैं जो बॉडी के अंदर रिएक्शन है उसकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बॉडी बोलो क्या होगा बच्चों, यहाँ पे एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन थोड़ी सी क्या होगी, कम होगी बॉडी के अंदर, इन अ बॉडी। और मैं इधर लिख सकता हूँ कि ये लैब के अंदर जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन होगी, क्योंकि यहाँ पे हमने एंजाइम लिया है क्या, नहीं लिया, इसलिए एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन थोड़ी सी ज्यादा होगी। तो क्या अभी इसका मीनिंग समझ में आया? दे डिफरेंट फ्रॉम, देखो different from energy of activation obtain in lab, यानी कि उनके एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन में क्या होगा बच्चों, डिफरेंस होगा। अब समझ में आया सबको? मैसेज करो, ये वाला प्रॉब्लम अब सभी को समझ में आया। अब आगे का बताओ, आप खुद, खुद बता दो। Enzyme increase the rate of reaction, enzyme increase the rate of reaction by lowering the activation energy. समझ में आया सबको? ये आप समझ जाना अभी कि एंजाइम का क्या काम होता है, by lowering the energy of activation, बाकी तो फालतू है, ठीक है ना। चलो समझ में आया सबको अभी? देखो ये 57 भी हो गया आपका। एंजाइम रेट ऑफ रिएक्शन कैसे इंक्रीज करता है, by lowering the energy of activation, जो आप सभी को अच्छे से बचपन से पता है। ये देखो बच्चों, ये देखो, इसको पढ़ो अभी। Energy of activation of a chemical reaction can be determined by evaluating the rate constants at the two different temperature. इसके अलावा आपको कोई सही आंसर दिख रहा है क्या, बताओ जल्दी। मैंने आपको पढ़ाया था कि एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन हम कैसे निकाल सकते हैं बच्चों, जल्दी बताओ। एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन के लिए हमें क्या क्या चाहिए sir? T one, T two, K one, K two, यानी कि सॉल्व करे, किसको सॉल्व करे बच्चों, इवेल्युएटिंग यानी कि सॉल्व करे रेट कांस्टेंट को दो डिफरेंट टेम्परेचर पे, तो ये आपका आंसर हो जाएगा ए। बोलो समझ में आया सबको? मैसेज करो, ये वाला समझ में आया क्वेश्चन सबको, बताओ यस और नो। हाँ आगे देखो, अभी आगे बढ़ो। हाँ, ये देखो यार, ये यहाँ पे देखो, the by the action of enzyme the rate of biochemical reaction. देखो यार ये एंजाइम के वजह से, यहाँ पे ध्यान देना, एंजाइम के वजह से मुझे बताओ रेट ऑफ बायोकेमिकल रिएक्शन क्या होगा, मैसेज करो, बढ़ेगा कम होगा बताओ। तो आप बोलोगे sir increases the rate of reaction. आप देख लेना ये आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना। ये आप सबको बचपन से पता है, मैं बता रहा हूँ। हाँ तो आप देख लेना ये वाला क्वेश्चन आपका 59 सॉल्व हो जाएगा कि एंजाइम से बायोकेमिकल रिएक्शन का रेट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। दूसरी बात, ये भी सॉल्व हो गया 58, 56, 57 भी हो गया, 55 भी हो गया आपका, ठीक है ना। अब ये 53 वाला क्वेश्चन जरा देखो, उन्होंने आपको दो रेट कांस्टेंट गिवन है, ध्यान देना अच्छे से, के वन गिवन है, के टू गिवन है। This is your K one and this is your K two और उन्होंने टेम्परेचर की वैल्यू पूछी है कि K1 और K2 कब बराबर आएँगे, ये पूछा है। तो आप सभी को क्या करना है पता है क्या? सबसे पहले तो मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, आप भी देखो देखो ध्यान देना अच्छे से। अभी देखो आप सभी को मैं बता दूँ K1 given है बच्चों, कौन से टेम्परेचर पे दोनों इक्वल आएँगे, क्वेश्चन सुन लो, कौन से टेम्परेचर पे दोनों इक्वल आ जाएँगे। तो K1 आपका गिवन है, देखो मैं बता देता हूँ, K1 given है टेन रेस टू सिक्सटीन, ये आपका A है A, और E raise to minus two two thousand divided by T, यहाँ पे मैं ले लूँ ten raise to fifteen multiply by E raise to minus thousand divided by T. तो उन्होंने पूछा दोनों कब बराबर आएँगे बच्चों, दोनों कब बराबर आएँगे, तो इसका सॉल्यूशन देखो, थोड़ा सा लेंदी प्रॉब्लम है। सबसे पहले तो आप क्या करो, आप इनको कंपेयर करो ऐसे, सर के वन हमारा ten raise to sixteen multiply by E raise to minus two thousand divided by T, और बच्चों के टू आपका आ जाएगा ten raise to fifteen into E raise to minus one zero zero divided by T. तो आप बोलोगे सर ये कैंसिल हो जाएगा इधर से इधर, तो इधर कितना बचा, इधर बचेगा सर कितना बचेगा बोलो यार, इधर सिर्फ बचेगा आपका दस। अब आप क्या करोगे, ध्यान देना अच्छे से, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। अब आपको क्या करना है, ई को हटाने के लिए ध्यान देना, अभी एक स्टेप्स मैं बता रहा हूं, उन स्टेप्स को थोड़ा सा, एक मिनट, उन स्टेप्स को थोड़ा सा आप क्या करो, याद रखने की कोशिश करो। आप सबको पता है, सुनना अच्छे से, एक मिनट, थोड़ा सा इजी कर सकता हूँ क्या मैं इसको, कुछ आसान कर सकता हूँ क्या? हम्म, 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 एक मिनट हाँ, बस थोड़ा सा रुक जाओ, मैं थोड़ा एल एन के टर्म में, ठीक है। अभी एल एन ले लो, इसका लॉग यहाँ पे ले लो, taking L N on both side. तो एल एन लेने के बाद आप बोलोगे सर इधर आ जाएगा आपका एल एन, थोड़ा सा इसको मैं थोड़ा और, एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा आसानी के साथ कर लेता हूँ, एक मिनट हाँ बच्चों। यहाँ पे देखो मैं थोड़ा सा ten raise to sixteen into E raise to minus two thousand divided by T is equal to ten raise to fifteen into E raise to minus thousand by T. अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा ये जो टर्म है ना दस वाली, एक साइड ले लेता हूँ मैं, और इधर इसको उधर ले लेता, तो मतलब ई वाली टर्म को एक साइड ले लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखो, ten raise to sixteen divided by, या फिर देखो मैं इसको, इसको इधर ले लेता हूँ, तो क्या आ जाएगा ये E raise to minus two thousand divided by T divided by ये उसके नीचे, तो ई रेस टू क्या आ जाएगा, minus thousand divided by T is equal to क्या आ जाएगा, ten raise to fifteen divided by ten raise to sixteen. ये स्टेप समझ में आई सबको, मैंने क्या किया जल्दी बताओ। ये वाली स्टेप सबको समझ में आई, मैसेज करो हाँ या ना, जल्दी बताओ। ये वाली स्टेप सबको समझ में आई क्या? ठीक है, अच्छी बात है। कुछ नहीं किया मैंने, बस इसको, हमें तो बस टेम्परेचर चाहिए कि कौन से टेम्परेचर पे के वन और के टू इक्वल होगा, बाकी कुछ नहीं चाहिए हमें, ठीक है ना। अब देखो, अब हम कैसे सॉल्व करें, तो सर एक काम करते ना, ये वाले दिख रहा है टेन रेस टू फिफ्टीन, इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा जल्दी बताओ। इसका आ जाएगा sir ten raise to minus one आ जाएगा, और इसका क्या आ जाएगा, इसका ई रेस टू क्या आ जाएगा सर, ई रेस टू आ जाएगा minus one zero zero divided by T. आप इसको सॉल्व करके देख लेना, ठीक है ना। आपको पता है ऊपर जाने के बाद ये प्लस हो जाएगा, तो minus two thousand T minus plus ये, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, देखो ना यार रेसिप्रोकल को सॉल्व करो ना, ऐसे होता है ना, M raise to X N raise to Y, तो आप लिख सकते हो, नीचे भी एम है ना, नीचे भी एम है ना, मान लो ये, तो आप लिख सकते हो एम ऊपर कौन है एक्स माइनस वाई, इस तरह से। तो इसको सॉल्व करने के बाद आपके पास ये वाला आंसर आ जाएगा। मुझे बताओ यहाँ तक की बातें क्लियर है सबको, बताओ हाँ या ना। ये वाला यहाँ तक सबको समझ में आया बच्चों, मैसेज करो हाँ या ना, जल्दी बताओ, सबके सब बताओ। मैंने कुछ नहीं किया, बस इनको सॉल्व किया, इनको बस ई को सॉल्व किया मैंने। अब आप बोलोगे सर एक काम करो, देखो इसको हटा देता हूं मैं, यहाँ पे देखो हाँ अच्छे से, एक मिनट हाँ। वैसे सॉल्यूशन आपके वहां पे गिवन है, लेकिन ये वाला सॉल्यूशन बेटर है, ठीक है ना। कहाँ क्या बोला मैंने, सबसे पहले तो यहाँ पे लिख देता हूँ, ई को अलग लिया था minus two thousand divided by T divided by e raise to minus thousand divided by T. इसको जब मैंने सॉल्व किया तो मेरे ये आया आंसर, ठीक है ना, is equal to ten raise to minus one. अब यहाँ पे देखो, अब आप बोलोगे सर एक काम करो लॉग दोनों साइड यूज करो, तो आप बोल सकते हैं सर लॉग एल एन यूज करो, सबसे पहले तो एल एन यूज करो, तो आप बोलोगे sir L N of e raise to minus one zero zero divided by T is equal to L N of ten raise to minus one. दोनों तरफ आप, आपने नेचुरल लॉगरिथम यूज किया, क्योंकि हमें ई को घटाना है ना, ठीक है ना बच्चों, ई को हमें हटाना है। तो आप बोलोगे सर इसको लॉग में कन्वर्ट करो, two point three nought three log of बोलो e raise to minus thousand divided by T is equal to two point three nought three log of ten raise to minus one बच्चों। अब आपको पता है सर ये कैंसिल हो जाएगा, सॉरी देखो ये तो two point three nought three तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे लॉग टेन क्या आ जाएगा बोलो, इस माइनस वन को मैं आगे ले सकता हूँ, ठीक है ना? तो मेरे पास आंसर आ जाएगा minus one into log ten. Log ten क्या आ जाएगा बच्चों? तो आपको पता है लॉग टेन होता है एक, सही है ना? लॉग टेन आपका वन होता है, ठीक है ना? तो यहाँ तक आ गया माइनस वन। अब इधर की तरफ देखो सर, इधर बचा, इधर क्या बचा? लॉग, हाँ इधर देखो क्या बचा अभी, बहुत ध्यान से सुनना सर। इस माइनस वाली टर्म को मैं आगे ले सकता हूँ ना, आगे की तरफ तो लिख सकता हूँ minus one thousand divided by T, इधर बचा log of E to the base ten, ये टेन होता है आपको पता है। तो इसका आंसर देखो अभी ध्यान से, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। अब हमें दोनों को इक्वल बताना है, मान लो इधर वाली टर्म और इधर दोनों को इक्वल बताना है, तो कैसे इक्वल बताऊंगा? तो अब मुझे बताओ, अगर मैं अब आपके ऑप्शन देखो, ये यहां तक सबको समझ में आया? पहले बताओ यहां तक सबको समझ में आया? बताओ बच्चों यहां तक सबको समझ में आया? और हाँ इसकी वैल्यू आपको पता नहीं होगी, मैं बता देता हूँ। ये जो इसकी वैल्यू होती है ना वो होती है two point three naught three, ये इसकी वैल्यू आप देख लेना two point three naught three होती है। अब देखो मैं क्या बताता हूँ आपको, अब इसको मैं लिख ही देता हूँ multiply by two point three naught three. अब थोड़ा ध्यान से सुनना इस इक्वेशन को, पहले बताओ यहाँ तक की इक्वेशन सबको समझ में आई? सबके सब बताओ यहाँ तक की इक्वेशन सबको समझ में आई? अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा, एक मिनट, हाँ हम्म, ये देख लो, स्क्रीन दिखाई दे रही है अभी सबको? एक मिनट, हाँ। आप देखो अब हमारा इक्वेशन कौन सा था मैं लिख देता हूँ साइड में, रुको साइड में इक्वेशन लिख देता हूँ बच्चों। हम कहाँ तक पहुंचे थे तो मैं बता दूं आपको, हमने ये वाला इक्वेशन फाइंड आउट किया था कि minus one thousand divided by T, यहाँ पे इंटू लिख दूं मैं two point three naught three is equal to minus one is equal to minus one. तो मुझे बताओ बच्चों, यहाँ माइनस प्लस तो कैंसिल हो जाएगा। अब टेम्परेचर कितना लूँ बच्चों, टेम्परेचर कितना लूँ कि मेरे दोनों भी इक्वल हो जाए, दोनों इक्वल हो जाए। तो आप बोलोगे सर एक काम करो ना, इनमें से, इनमें से कौन सा टेम्परेचर लूँ, ये वाला टेम्परेचर लेके देखो, तो देखो ये वाला टेम्परेचर लेके देखो, तो ऊपर थाउजेंड नीचे thousand by two point three naught three into two point three naught three, तो सब कैंसिल हो जाएगा। समझ में आया बच्चों? तो दोनों साइड आपकी इक्वल हो जाएंगे। समझ में आया सभी को अभी? तो ये आपका ऑप्शन क्यों था, हालांकि इस तरह के प्रॉब्लम आपको इस बार नहीं पूछे जाएंगे। समझ में आया? फिर भी मैंने बता दिया आपको फॉर your safety. अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो जितने आपके सॉल्यूशन में भी आपको मिल जाएगा स्टेप्स किस तरह से चलो समझ में आया सबको, लेकिन मैं बता रहा हूँ ऑनेस्टली इस तरह के प्रॉब्लम करने की कोई भी जरूरत नहीं, नहीं पूछेगा अभी, ठीक है ना। पुराने जमाने में बहुत पहले पूछते थे, अभी आपको ये वाले प्रॉब्लम पूछेंगे। मैं अभी देखो यहाँ तक ये वाला प्रॉब्लम सबको क्लियर है, बताओ मैसेज करके सब, बोलो बच्चों अब समझ में आया आपको क्या करना था? बस इस टी को सिलेक्ट करना था कि आपका जो टेम्परेचर है वो कौन सा होगा। हाँ अब देखो एक बात समझो अच्छे से, ये कोई जरूरत नहीं इस तरह के प्रॉब्लम करने की। अब सीधे मैं बताता हूँ आपको क्या क्या करना है एग्जाम से पहले। सबसे पहले तो जो टेम्परेचर वर्सेस रेट का जो मैंने पढ़ाया उसके फॉर्मूले आपको अच्छे से लर्न करने, उसके फॉर्मूले अभी आपको समझ में आ गया होगा सर जी फॉर्मूले कंपलसरी लर्न करने हैं। उसके बाद उनके ग्राफ देख लेना, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस कम है, बहुत कम है, लेकिन कर लेना, लेकिन फिर भी कर लेना। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात बच्चों, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, एक मिनट, हाँ दूसरी इंपॉर्टेंट बात।